जहां पूरे देश में शिरिक किष्ण जिनमास्ट में पर्व हर्शो लास के साथ मनाया गया वही करनार की विभीन मंदिरों में भी धार्मिक आयोचिनों का कारेकरम रखा गया इन कारेकरमों में करोना महामारी के इंतरगत जीला प्रिशासन की ओर से जो दिशा निर्देश मंदिरों को दिये गए थी उनका भरपूर खयाल रखा गया साथी मंदिर को सिनिटाइस भी किया गया वही सभी श्रधालू ने मास्क लगा कर मंदिरों में आये करोना महामारी में जहां मंदिरों में भीड का आना जाना कम रहा परंतु लोगों में शिरी कृष्ण भगवान के प्रती आस्था दिखाई दी गीता मनीशी स्वामी ज्याननदी ने सनातन धरम मंदिर कुंचप्रा रोड में पहुँचकर सभी भगतों को अपना आशिरवाद दिया उन्होंने कहा कि शिरी कृष्ण जिनमास्टमी मोहत्सव एवं शिरी कृष्ण का अवतार दिवस देश ही नहीं पूरे विश्व में हर्षय उलास के साथ मनाया जा रहा है जहाँ जहाँ भी भार्टी लोग रहते हैं वहाँ भगवान शिरी कृष्ष्णी जिनमोंसब को बड़े श्रधाभाव के साथ मनाया जाता है उन्होंने कहा कि करोना महामारी के इंतरगर्त विभिन प्रकार के सावधानियों के बीच शरधालूं में भगवान शिरी किष्णी के प्रती आस्था कम नहीं हुई है उन्होंने कहा कि हमें श्री कुछ नया सीखने का मोका दिया है परंतु फिर भी देशवासी इस महामारी के समे भी धार्मिक आस्था को अपने अंदर समेटी हुए है वहाई मंदिरों में करोना वा हमारे को लेकर भीड कम रही लेकिन श्रधालू में श्री कृष्ण के प्रती पूरी आस्था बनी रही करनाल से समाचार एक्सप्रेस की रिपॉर्ट आस्था घर घर में व्याप्त है ही आवशक्ता इस बात की है कि हम सब फगवान कृष्ण के अवतार के उस प्रयोजन को समझें वो प्रयोजन है प्रित्रानाए साधुनाव विनाशायचे दुश्कृताम अर्थाद जो दुश्वरतियां हैं उनका संहार करने के लिए प्रभू आते हैं सद्वरतियां सद्भावनाएं पनपाने के लिए आते हैं आज फिर से आवशकता है कि हमारे मन में यदि व्यरत का अभिमान, क्रोध, इरश्या, द्वेश जैसी दुश्वरतियां भरी हैं उन्हें निकालें मन में प्रेम हो घर घर में जो व्यरत की कहिना की दुरभावनाएं व्याप्त हो जाती हैं वो दूर करें और घर घर में प्रेम हो क्योंकि ये अवतार प्रेम का अवतार है समता समरस्ता का अवतार है ये और समाजिक समरस्ता अत्यंत आवशक है बहुत वेदना होती है जब दिखता है कि छोटी छोटी बातों को लेकर कहीं जातीगत संघरश कहीं वर्ग के संघरश कहीं और स्वा सम्ता का वातावन बने सम्रस्ता का वातावन बने और वैसे तो करोना ने भी बहुत कुछ सिखाया है बहुत कुछ दिखाया है उससे भी हम सीख लें और फगवान से आज के दिन में प्रार्थना भी करें कि ये कालिये विश्यो भर में जहां जहां हमारे भारतिये निवास कर इस बार यद्यपी कौविड का करोना का प्रभाव जो चल रहा है उसके चलते जो आस्था का एक जनून प्रगट होता है आज के दिन वो नहीं दीख रहा तो भी हमें लगता है कि यह भाव आस्था घर-घर में व्याप्त है ही आव शक्ता इस बात की है कि हम सब फगवान कृ मेश्ण के आवतार के उस परियोजन को समझें वो परियोजन है प्रित्राणाय साधुना विनाश आईचज़ दुष्करताम अर्थाद जो दुश्वरतियां हैं उनका संहार करने के लिए प्रभू आते हैं सद्रतियां सदभावनाय पनपाने के लिए आते हैं आज फिर से आवशकता है कि हमारे मन में यदि व्यर्थ का अभिमान, क्रोध, इरश्या, द्वेश जैसी दुश्वरतियां भरी हैं उन्हें निकालें, मन में प्रेम हो, घर घर में जो व्यर्थ की कहिना कि दुरभावनाएं व्याप्त हो जाती हैं वो दूर करें और घर घर म का अवतार है, समता संघरस्टा का अवतार है यह, और समाजिक सforcement अत्यांत आवशक है, बहुत बेदना होती हैं जब दिखता है, कि छोटी-छोटी इन संखर्षों से उपर उठें, सम्ता का वातावन बने, सम्रस्ता का वातावन बने, और वैसे तो करोना ने भी बहुत कुछ सिखाया है, बहुत कुछ दिखाया है, उससे भी हम सीख लें, और फगवान से आज के दिन में प्रार्थना भी करें, कि है कालिये का मर्दन करने व वाले गोविंद प्रभू आपने अवतार लेकर अनेकों राक्षसी बृतियों का संहार किया और इस समय जो करोना के रूप में एक अद्रिश्य आसरी शक्ति पूरे विश्व पर हावी है और लगबग अर्थ तंत्र प्रशासन तंत्र व्यवस्था तंत्र और हमारी धार्मि आस्त्र तंत्र को भी कहीना कि इस क्रोना ने परभावित किया है तो अब इस क्रोना रूपिय द्रिश्य आसरी शक्ति को भी आप पास्ति करें समाप्त करें ताकि फिर से मानोता पहले की तरह खिल खिलाती हुई खुले रूप में दिखाईजेज़ा एक स्वाविजी संक्षिप्ट में जाना चाहेंगे कि करीब पांसो साल पुराना जो है राम मंदिर का सपना करोडों देशवासियों का पूरा हुआ तो उस पर क्या कुछ कहना चाहेंगे कुछी दिनी हुए है और आप से भी पुरानी यादे जुड़ी हैं जो आपके साथ महां पर पहुँचे थे क्या कुछ कहना चाहेंगे इस पर देशवासियों के नाम वस्तुता अयुद्या अनेक बार जाना हुआ तब भी जाना हुआ था जब यहाँ घर घर में और गाउं गाउं में शिला पूजन हुए थे और उसके पश्चात भी कुछ बार जाना हुआ लेकि इस बार का जाना एक अलग से गौरव की अनुभूती करवा रहा था एक अलग से हर्ष और आनंद की अनुभूती करवा रहा था क्योंकि एक अनुभूती अयुध्या वासियों को तब थी जब प्रभू राम चौदें वर्श का बनवास पूरा करके अयुध्या आये थे और एक अनुभूती अयोद्या के साथ साथ पूरे विश्यों में रहने वाले जो भारतिय आस्थावान हैं एक अनुभूती इस समय उने हुई क्योंकि प्रभू कहीं न कहीं अब भी बनवास किसी इस्थिती में थे तरपाल की चदर, टेन की चदर उसमें तो लगता था जाकर कि सब लोग अच्छी अच्छी कोटियों में रहे ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्नेवाद झाल